हेलो दोस्तों, आज हम लेके आए हैं आपके लिए एक नया video Ashok Leyland Dost plus के ऊपर।
मैं हूं तेजिंदर TrucksBuses.com की तरफ से और आइए शुरू करते हैं ये वीडियो।
तो दोस्तों ये है अशोक लेलैंड की BS6 Dost Plus। आइए पहले बात करते हैं इस गाड़ी के एक्सटीरियर्स की। फ्रंट से शुरू करते हुए देखें तो अशोक लेलैंड ने कोई खास चेंज नहीं किया है इसकी फ्रंट की लुक्स में। हमें आगे वही एक सिंगल चेम्बर हैलोजन लैम्प के साथ हेडलाइट्स मिल जाते हैं, जिसके साथ ही टर्निंग इंडिकेटर्स हैं। एक नज़र अगर आप इस गाड़ी के पीछे से लें तो आपको कुछ नया नज़र आएगा, जो कि है इस गाड़ी में रियर पार्किंग सेंसर्स, जो कि अब BS6 में अनिवार्य हैं। बात करें अगर इसकी लोड उठाने की क्षमता की तो ये डेढ़ टन तक का भार उठा सकता है। इसकी लोड बॉडी की लंबाई जो है आठ फीट आठ इंच, चौड़ाई पाँच फुट तीन इंच और हाइट एक फुट तीन इंच के बराबर है।
दोस्त प्लस में आते हैं छह लीफ स्प्रिंग पीछे और तीन लीफ स्प्रिंग्स आगे, जिन्हें बढ़ाया भी जा सकता है।
इस गाड़ी में आपको 40 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, जो कि काफी अच्छा है एक डीजल गाड़ी के लिए। बात करें इसके टायर्स और ब्रेक्स की तो इसमें 15 इंच का टायर आ जाता है स्टील रिम्स के साथ, जो कि आते हैं हाइड्रोलिक ब्रेक्स के साथ।
दोस्त प्लस आता है इस श्रेणी के सबसे अनोखे डेढ़ litre three cylinder B S six diesel engine के साथ, जो कि आपको देता है 80 एचपी की ताकत और 190 न्यूटन मीटर की टॉर्क। इंजन ड्राइवर केबिन के नीचे होने की वजह से इसे मिलता है इस श्रेणी का सबसे छोटा 2510 mm का व्हील बेस। साथ ही साथ इसे मिल जाता है इसकी वजह से एक सेमी फॉरवर्ड फ्रंट डिज़ाइन, जो कि इसे मदद करता है सकरी से सकरी गलियों में भी अपना रास्ता आराम से तय कर लेने की क्षमता।
अब बात करते हैं इस गाड़ी के केबिन की, यानी कि इंटीरियर्स की। तो इसकी जो ड्राइवर सीट है उसको आगे और पीछे किया जा सकता है। जो डैशबोर्ड है वो पूरा का पूरा ही प्लास्टिक का बना हुआ है। और इस गाड़ी में तीन वेरिएंट्स आते हैं, एल ई, एल एस और एल एक्स। मैं एल एस में हूँ।
दोस्त प्लस में एक मोबाइल चार्जिंग के लिए पोर्ट, उसके साथ ही साथ एक हेडलैम्प्स को एडजस्ट करने के लिए बटन दिया गया है। इसमें म्यूजिक सिस्टम नहीं आता है, पर जगह दी गई है एक म्यूजिक सिस्टम लगाने के लिए। उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो इसमें एक काफ़ी अच्छा मोबाइल होल्डर दिया गया है, जो कि स्टीयरिंग व्हील के पीछे है, जिसको आप स्टीयरिंग व्हील से देख पाएंगे। उसके अलावा इसमें एक पूरा का पूरा डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है, जो कि आपको फ्यूल, गाड़ी की स्पीड और बाकी चीज़ें बता देगा।
इसमें एक 5 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स आ जाता है। ड्राइवर को ड्राइवर सीट के बीच में आपको हैंड ब्रेक दी गई है और उसके साथ ही आपको जो ईसी यूनिट है वो को ड्राइवर सीट के पीछे मिल जाएगी। साथ ही साथ एक डेढ़ लीटर का बॉटल होल्डर भी मिल जाएगा। को ड्राइवर सीट के आगे आपको एक लॉकेबल ग्लव बॉक्स भी मिल जाएगा। बात करें अगर वेरिएंट्स की तो कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है तीनों ही वेरिएंट्स में। एल ई में आपको पावर स्टीयरिंग और एयर कंडीशनर नहीं मिलता है, जबकि एल एस में आपको पावर स्टीयरिंग तो मिल जाता है पर एयर कंडीशनर नहीं मिलता है, जबकि एल एक्स में आपको ये सब चीज़ें मिल जाती हैं।
दोस्त प्लस के कॉम्पिटिटर्स की बात करें तो बोलेरो पिकअप डेढ़ टन और टाटा योद्धा पिकअप जो है इसके कॉम्पिटिटर्स हैं। इसका डेढ़ लीटर का इंजन इसे प्रदान करता है एक बेहतरीन 17 से 18 किलोमीटर प्रति लीटर की माइलेज, जो निर्भर करेगी ड्राइवर के चलाने के ऊपर, रोड कंडीशंस के ऊपर और आप इसमें कितना भार लेके जाते हैं उसके ऊपर। दोस्त प्लस आता है तीन साल या फिर एक लाख किलोमीटर की वारंटी के साथ। बात करें हम इसके प्राइस की तो जो एल ई मॉडल है वो छः लाख अस्सी हज़ार के करीब का पड़ जाता है, एल एस मॉडल छः लाख नब्बे हज़ार और एल एक्स सात लाख दस हज़ार रुपये के करीब का एक शोरूम प्राइस है।
तो कैसा लगा आपको ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।